आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कानपुर मेट्रो प्रोजेक्ट के बारे में। कानपुर मेट्रो का फर्स्ट फेज वर्तमान में अंडर कंस्ट्रक्शन है और दिसंबर 2021 तक फर्स्ट फेज ऑपरेशनल हो जाएगा। कानपुर मेट्रो को ढाई साल में कंप्लीट करने का टारगेट है और अगर इतने कम टाइम में ये प्रोजेक्ट कंप्लीट होता है तो कानपुर मेट्रो इंडिया का फास्टेस्ट मेट्रो हो जाएगा। तो देखते हैं कितना काम हुआ है कानपुर मेट्रो प्रोजेक्ट में और कब तक ये कंप्लीट होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का। गंगा नदी के किनारे बसा हुआ काफ़ी खूबसूरत शहर है और काफ़ी ज़्यादा इंडस्ट्री होने के कारण कानपुर को उत्तर प्रदेश का इंडस्ट्रियल कैपिटल कहा जाता है। कानपुर उत्तर प्रदेश में लखनऊ के बाद दूसरा सबसे बड़ा शहर है, इसीलिए लखनऊ के बाद कानपुर को भी जल्द ही मेट्रो का सौगात मिलने वाला है। पहला कॉरिडोर यानी कि रेड लाइन आईआईटी कानपुर से नौबस्ता तक, इसमें टोटल 22 स्टेशन है, जिसमें से 8 मेट्रो स्टेशन अंडरग्राउंड होगा जबकि 14 मेट्रो स्टेशन एलिवेटेड होगा। और इस कॉरिडोर की टोटल लेंथ 23.8 किलोमीटर है, जबकि दूसरा कॉरिडोर यानी कि ब्लू लाइन सीएसए यूनिवर्सिटी से बर्रा-8 तक, और इसमें टोटल 8 स्टेशन है, जिसमें से 4 मेट्रो स्टेशन अंडरग्राउंड होगा जबकि 4 मेट्रो स्टेशन एलिवेटेड, और इस कॉरिडोर की लेंथ 8.6 किलोमीटर है। इस मैप में रेड कलर से एलिवेटेड और ब्लू कलर से अंडरग्राउंड मेट्रो स्टेशन को दिखाया गया है। इन दोनों कॉरिडोर के लिए डीपीआर सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूव्ड हो गया है। इसके अलावा दो और कॉरिडोर की प्लानिंग की जा रही है। पहला कॉरिडोर यानी कि ग्रीन लाइन एनआरआई सिटी से फूलबाग तक, जिसमें 10 मेट्रो स्टेशन होगा, और दूसरा कॉरिडोर एयरपोर्ट मेट्रो लाइन होगा, जो कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन से स्टार्ट होकर एयरपोर्ट के बीच चलाए जाने का प्लान है। लेकिन फेज वन में केवल आईआईटी कानपुर से मोती झील तक मेट्रो दौड़ेगी। जी हाँ, कानपुर मेट्रो के फर्स्ट फेज में आईआईटी कानपुर से मोती झील के बीच मेट्रो चलाया जाएगा। वर्तमान में ये सेक्शन अंडर कंस्ट्रक्शन है। आईआईटी कानपुर से मोती झील तक के सेक्शन की लेंथ लगभग 9 किलोमीटर है और इसमें 9 मेट्रो स्टेशन बनाया जाएगा और इस पूरे सेक्शन में मेट्रो एलिवेटेड होगा। आईआईटी कानपुर से मोती झील तक के सेक्शन में सिविल वर्क यानी कि एलिवेटेड ट्रैक बिछाने का और मेट्रो स्टेशन कंस्ट्रक्शन का कॉन्ट्रैक्ट एफकॉन्स इंफ्रा को मिला है। वर्तमान में कंस्ट्रक्शन की स्पीड काफ़ी अच्छी है। पूरे सेक्शन में पिलर का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट है और ज़्यादातर पिलर का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो गया है। Last week U shape girder भी डाल दिया गया। पियर कैप के ऊपर पहला U shape girder IIT Kanpur metro station के पास पिलर नंबर 18 और 19 के बीच डाला गया था, लेकिन अब इसके आगे भी गर्डर डाला जा चुका है। लखनऊ मेट्रो के नाम रिकॉर्ड है सबसे फास्ट मेट्रो कंस्ट्रक्शन का, यानी कि कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होने से तीन साल के अंदर लखनऊ मेट्रो का काम कंप्लीट हो गया था। और अब यूपीएमआरसी कानपुर मेट्रो को लखनऊ मेट्रो से भी कम टाइम में कंप्लीट करके रिकॉर्ड बनाना चाहती है। चलिए मैं बताता हूँ कि यूपीएमआरसी क्या है। अगर एनसीआर को छोड़ दें तो उत्तर प्रदेश में सबसे पहले लखनऊ में मेट्रो चलाने पर सहमति बनी थी और लखनऊ मेट्रो का कंस्ट्रक्शन और ऑपरेट करने के लिए उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा एलएमआरसी।
यानी कि लखनऊ मेट्रो रेल कॉरपोरेशन बनाया गया था। फिर लखनऊ के बाद कानपुर, आगरा और मेरठ जैसे शहरों में भी मेट्रो प्रोजेक्ट लाया गया। तब एलएमआरसी का नाम बदलकर यूपीएमआरसी यानी कि उत्तर प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन कर दिया गया। वर्तमान में यूपीएमआरसी लखनऊ के अलावे कानपुर, आगरा और मेरठ जैसे मेट्रो प्रोजेक्ट पर काम कर रही है और फ्यूचर में उत्तर प्रदेश में जितने भी शहरों में मेट्रो चलाया जाएगा, सभी मेट्रो यूपीएमआरसी के जिम्मे ही होगा। यूपीएमआरसी का दावा है कि दिसंबर 2021 तक, यानी कि लगभग 15 महीने बाद आईआईटी कानपुर से मोती झील तक मेट्रो ऑपरेशनल हो जाएगा। आईआईटी कानपुर से मोती झील तक टोटल नौ मेट्रो स्टेशन इस प्रकार हैं। पहला स्टेशन है आईआईटी कानपुर, उसके बाद कल्याणपुर रेलवे स्टेशन, फिर एसपीएम हॉस्पिटल, फिर सीएसजेएम यूनिवर्सिटी, फिर गुरुदेव चौराहा, फिर गीतानगर, फिर रावतपुर रेलवे स्टेशन, उसके बाद लाला लाजपत राय हॉस्पिटल और लास्ट में मोती झील। मोती झील से नयागंज स्टेशन तक के अंडरग्राउंड मेट्रो कंस्ट्रक्शन के लिए भी यूपीएमआरसी के द्वारा टेंडर इनवाइट किया गया है, जिसकी लास्ट डेट 18 सितंबर 2020 है। अगर आप डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो यूपीएमआरसी के ऑफिशियल वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। लखनऊ मेट्रो के कंपेयर में कानपुर मेट्रो में दो मेट्रो स्टेशन के बीच का गैप कम है, इसीलिए कानपुर मेट्रो में ट्रेन की मैक्सिमम स्पीड 80 किलोमीटर पर आवर होगी, जबकि एवरेज स्पीड लगभग 30 किलोमीटर पर आवर होगी। स्टार्टिंग में कानपुर मेट्रो के साथ आगरा मेट्रो के लिए भी मेट्रो कोच बनाने का कॉन्ट्रैक्ट चाइनीज़ कंपनी को दिया गया था, लेकिन चाइना से रिलेशन बिगड़ने पर one by one Chinese company का बाइकआउट होने लगा तो यूपीएमआरसी ने भी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दिया चाइनीज़ कंपनी से और अब Gujarat based Indian company Kanpur metro के लिए स्टार्टिंग में 39 मेट्रो कोच सप्लाई करेगी। शुरुआत में कानपुर मेट्रो ट्रेन में तीन कोच होगा, यानी कि पहले दिन से ही कानपुर मेट्रो में टोटल तेरह ट्रेन चलाई जाएगी। कानपुर मेट्रो में एवरेज चार मिनट के गैप पर ट्रेन अवेलेबल होगा और एक कोच में लगभग 300 पैसेंजर यानी कि लगभग 900 पैसेंजर एक साथ कानपुर मेट्रो ट्रेन में ट्रैवल कर सकेंगे। पैसेंजर की संख्या बढ़ने पर मेट्रो ट्रेन में कोच की संख्या बढ़ाकर तीन से छः तक किया जा सकेगा। कानपुर एक इंडस्ट्रियल सिटी है और हमेशा सड़कों पर ट्रैफिक जाम लगा रहता है। उम्मीद है कि मेट्रो आने के बाद कानपुर में ट्रैफिक जाम में काफ़ी कमी आएगी। उत्तर प्रदेश में कानपुर और आगरा दोनों शहरों में मेट्रो के लिए एक साथ अप्रूवल मिला था और दोनों शहर में मेट्रो के लिए फंड भी एक साथ ही अलॉट हुआ था। लेकिन कानपुर में मेट्रो का कंस्ट्रक्शन लगभग एक साल से स्टार्ट है, जबकि आगरा में अभी तक कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं हुआ है।